जंगल जहार से हम लोग आते हैं तो जंगल जहार में महुआ है अनियाँ परकार के फल फूल हैं जिसको हमारे बचे इदा श्वाशन्द होकर के जंगल जहार में खाते हैं अमित बारोए खिलते पूर से दूर कुछ काननद में रहस्य समझे कौन प्रकृति का बड़ा अनोखा हाल चुन चुन कर गुदिरी में रखती बड़े कीमति लारा गुंबलाज जीला का भावगली के लोकेशन ऐसा है भावगली परिवेश इसा है कि हमारे पास जन्म जात स्टामिना है अमंतित कहते हैं देहात के बच्चों को उ किमानदारी सरबोतम नित्ती है चाहे वो क्लासरूम में हो अपना स्टॉडी कक्ष में हो या खेल के मैदान में हो आगते दोस्तों आप सब का शाहिदाजमी लाई पर मेरे साथ मौजूद है स्कूल सेंट पैटरिक स्टूल गुमला के जो प्रिस्पल हैं मेरे साथ मौजू थे प्रिंसिपल मेरे स्कूल गुमला शाहिता सेंटे में संट्पात्री के स्कूल गुमला हो में हो फैसे टिम बनाने के लिए बहुत महत करना पड़ता है और में ठीम कि बनाने के पहले सिलेक्टर्स सोथ घ्रल त cosplay रहते हैं कि कहां कि कृकंशर में टैलेंट्स दाइर इस बहुत सारे टूर्णामेंट्स होते हैं यहां वहां बाली काओं के तो उन टूर्णामेंट में हम जाकर देखते हैं कि कौन से खिलारी में किस परकार का टैलेंट है और एज उनका क्या है और उसी से हम लोग खिलारियों को सिलेक्ट करकर के ले आते हैं इसकुल में हमारे जो हैं मौस्टली आथिक रूप से कमजोर बाइग्राउंड से हैं बहुत बार उनको कुछ help करना पड़ता है इंकरेज करना पड़ता है और इस अनिय छेत्र में माता पिता आप सपोर्ट करते हैं उस प्रकार के सपोर्ट हमारे इन बच्चों को खिलाडियों को नहीं मिल पाता ह तो अभी भावक का और स्कूल मैनेजमेंट का दूनों का काम हम ही को करना पड़ता है आपके स्कूल में कितने बच्चे होंगे हमारे स्कूल में भी फिलहाल नर्सरी टू ट्वल्फ तक में साड़े तीन हजार विद्यार थी है और खेलों में कौन-कौन से खेल होता है हमार प्रिसपल साब ने हमारे स्कूल के वेनेजमेंट ने हमें डूढ़ा हमें निकाला यहां तक लेका है कैसे यह करते हैं उन बच्चों को उनका टेलेंट कैसे तलाश करते हैं हम लोगों टाइम टू टाइम स्कूल में शिवीर करते हैं और अमंतित करते हैं दिहात के बच्च ग्रोथ इसा होगा और उस में किस परकार का टालेंट है और गुमलाच चैत्र की खासिए यह खासियत यह कि स्टामिना फमेंने देखा है पूरा शुरू से मैंने आपकी मैचछा क्वाडर फाइनल भी देखा सेंग फाइनल फाइनल देखा गजब का स्टेमना था लग रहा कभी थकान इनके चेहरे पर नजरी नहीं आ रही है अग क्या खिलाते हैं देखिए हम लोग दिहातिस शेत्र के लोग हैं और हम लोग के इधर मढवा बहुत होता है जिसको रागी बोला जाता है तो पहले लोग इसको बहुत निमन किसम का अनाज समझते थे लेकिन हम लोग किछेत्र में इसका परियोग बहुत होता है साथी साथ चूंकि जंगल जहार से हम लोग आते हैं तो जंगल जहार में महुआ है अनिया परकार के फल फूल है जिसको हमारे बच्च 32 टीमें थी इस सुबर्दो कप में सभी चैंपियन टीम ती जो अपनी जगह से सेलेक्ट हो गया थी लेकिन कोई आपका मुकाबिल नहीं कर पा रहा था देखिए हम लोग जंगल जहार साते हैं और इसके संब्ध में कवीवर रामधारे से दिनकर ने एक बहुत अच्छा दु कुसुम नहीं मिलते मात्र राजाओं को पुवन में अमित बारवे खिलते पूर से दूर कुंच कानन में रहस्य समझे कौन प्रकृते का बड़ा अनोखा हाल चुन-चुन कर गुद्री में रखती बड़े किमती लाल जी हां प्रिस्पर साहब ने जो बात बताई ने यकीन यह होसला इनकी टीम को बढ़ा था आज आपकी टीम जब इस परतिश्चित टोनामेंट को जीती है पिछली बार भी जीती थी फीना तो चौड़ा हो गया होगा यहां तमाम बड़े-बड़े अधिकारी थे अफसर थे एरपोर्स के बड़े अधिकारी थे जब आपकी टीम को सम्मानित किया था नवाजा जा रहे था क्या मैसुस कर रहे थे अपना जहां मैं पढ़के निकला हो संति इगनाशुस के टीम ने दो हजाग तीरानवे में विदेशी टीम को पराजित करके सुबरतों का कप उठाया था तो हम लोग उस जीला के लोग हैं और इसलिए हमारे खिलारियों ने इन तमाम चीज़ों को मन्थन करते हुए और हम अगे कुछ रहा बनाते हैं उसके लिए जारकन सरकार बिवन परकार के पर्तिस्ठान बना करके चल रही है जैसे एक्सलैंसी अंदरे जो विद्यार्थी निकल जाते है श्कुलस तर से आगए तो ऐसे विद्यार्थों का बढ़ाने के लिए उन्टर का आयोजन किया रहा है सब्सक्राइब करते हैं लेकिन विद्याथी आते हैं मुलाकात करते हैं इसे बहुत अभी तक उस प्रकार का हैं लेकिन विद्याथी आते हैं सला पूछते हैं मांगदसन करते हैं तो उस प्रकार से मेहनत करते जाना है एक आगरचित्ता इसमें आवशेक्ता है निरनतरता कंटिनिवीटी बहुत ज़रुरी है और सबसे बढ़कर के ज़रुरी है कि इंजरी से बचना है तो अन्तिम में आप सामरें देखके अपने स्कूल के बच्चों के लिए क्या कहेंगे जो आपके स्कूल में बच्चे पढ़ते हैं जो बच्चे खेलते और जो सरी तर्व निटी है चाहिए उग कलासरूम में हो अपना स्ट्रडी कट्च में हो या खेल के मैदान में हो यदि हम इमनदारी पूर्बक अपना काम करेंगे तो निश्ची तरुस से किसी भी छेत्रब में हम जाएं शफ़लता हमारी चरंच में इस जीडि़ बहुतो शुक् दरों शम्ता है कि वो अंतराशी मंच पर जा सकते बस उनको अच्छी तरह मागदर्शन की जरूरत है उनकी कुछ मदद करने की जरूरत है ताकि वो आगे बढ़ सके उम्मिद आप भी इसके लिए कुछ जरूर प्रयास करेंगे निश्चित रुप से जहां तक बन पड़ेग तो आगे उनके बढ़ने से कोई रोक नहीं सकता साड़े तीन हजार बच्चे इनके स्कूल में पढ़ते हैं और न सिर्फ पढ़ते हैं बलकि कई खेलों में आगे निकले भी हैं दोस्तों मरबाचित हमारी इस्पोर्ट पसंद आए तो लाइक शेयर सस्क्राइब कीजिए बहुत शुक्रिया दन्यवाद